भाइयों को नमस्कार, राम राम, जय हिंद, जय गौ माता।
ये दूध निकाल लिया था वीडियो बंद हो गया।
ये वीडियो बंद हो गया था, मैंने ये दूध निकाल लिया था, ये डोल रहा हूँ, ठीक है, वापस से स्टार्ट कर रहा हूँ क्योंकि कॉल आ गया था बीच में, मोबाइल को फ्लाइट मोड में डालना भूल गया था। मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ सेकंड लैक्टेशन फीमेल काफ वाली old blood line Bhuvaneshwari pit blood line की और गिर के सत्तावन नंबर सौ सत्तावन गिर बुल की गौ माता और नीचे Femalecalf आज ही डिलीवरी हुआ है, जिसका मैं आपको जर वगैरह इसी वीडियो के माध्यम से दिखा दूंगा। भुवनेश्वरी ब्लड लाइन की हेवी बॉडी स्ट्रक्चर की बहुत ही शानदार गौमाता है। नीचे Femalecalf है सौ सत्तावन गिर बुल का, ज़मीन को टच करती हुई पूंछ है, आगे से भी फ्री खुल के खुल खुली करके दूर है और पीछे से भी पैर नहीं बांध रखे हैं, बिल्कुल फ्री गाय को दूध निकाल रहे हैं। बिल्कुल शांत स्वभाव की गौमाता है। नीचे Femalecalf है और Femalecalf टॉप क्वालिटी का है, Femalecalf टॉप क्वालिटी का है और गाय हंड्रेड परसेंट प्योरिटी के अंदर है और आगे और पीछे दोनों साइड से फ्री रख रखी है, ठीक है, आगे और पीछे दोनों साइड से फ्री रखी हुई है।
धार बहुत अच्छी है।
धारें बहुत इजी मिल्किंग धार है और पूरा मिल्किंग का वीडियो है। फर्स्ट मिल्किंग है ये इसकी, ठीक है, फर्स्ट मिल्किंग है।
रेडी करोगे गाय को?
कर दे टेढ़ी करे थोड़ी सी बस। हाँ, आप कैसे भी हिलाओ कैसे भी डुलाओ, बिल्कुल भी गुस्सा या नाटक दूध निकलाने में पैर बांधो मत बांधो, आप बांधो तो आपकी मर्जी है, पर इसकी तरफ से कोई मना नहीं है, आप पैर बांध भी सकते हैं और नहीं भी बांध सकते हैं, ठीक है। अभी हमने ना तो आगे से बांध रखा है ना पीछे से पैर बांध रखे हैं, बिल्कुल फ्री मिल्किंग कर रहे हैं, बिल्कुल फ्री वाली, ठीक है। जैसे आप जंगल में खड़ी रख के भी मिल्किंग कर सकते हो, ऐसी मिल्किंग कर रहे हैं और बिल्कुल इजी मिल्किंग और गोल धार है। कोई भी धार फट जाए या थनों में कोई दिक्कत आ जाए तो मेरी घर तक की गारंटी है आप लोगों से। और जो जो वीडियो बंद हो गया था और जो दूध निकला वो हमने ढोल दिया है, मतलब आधा आधे लीटर से लेके पौने एक लीटर दूध होगा तो वो हमने ढोल दिया, क्योंकि आप लोग मानोगे नहीं कि वो दूध इसका ही था, तो हमने खाली कर दिया है। फर्स्ट मिल्किंग करके दिखा रहा हूँ आप लोगों को। और पंद्रह लीटर पर डे की मिल्क कैपेसिटी वाली गौ माता है और सेकंड लैक्टेशन है, नीचे Femalecalf है, कबरा कब कबरी, और जो आजकल कबरे कलर का क्रेज है, जो मार्केट की सबसे ज़्यादा डिमांड है। और सत्तावन नंबर बुल के तो बच्चे वैसे भी यूनिक आते हैं, तो सत्तावन नंबर गिर बुल की और प्योर गुजरात के जंगलों से ख़रीद के लाई हुई गौ माता है। मैं मेरी खुद की परचेज़ की हुई गौ माता है। बाल्टी खाली दिखाए, खाली करियो अगर मैंने खाली दिखा दियो पहले। हम्म, चलो खाली कर दे।
मतलब आपके यहाँ लेडीज़ भी दूध निकालेगी ना तो मेरे को दुआ देगी कि ऐसी गाय भेजी है जिसमें दूध निकालने में बिल्कुल भी जोर नहीं आता, समय भी नहीं लगता, बिल्कुल इजी मिल्किंग। जबकि ये तो फर्स्ट मिल्किंग है। फर्स्ट मिल्किंग अपन जब गाय की करते हैं तो थनों में दर्द होता है, वो आगे पीछे ऊपर नीचे हिलती है।
बच्चे को अपने दूध पिला दिया थोड़ा पहले।
बच्ची को दूध पिला चुका था मैं, वीडियो बंद हो गया था एक कॉल आने की वजह से, और वो भी वीडियो आप लोग कहोगे तो आप लोगों को इनबॉक्स में भेज दूंगा, आपके व्हाट्सएप पे भेज दूंगा। वो यूट्यूब पे तो नहीं डालूंगा वीडियो, क्योंकि वो तो कट गया था वीडियो। बड़े बड़ी वाली बाल्टी ग्यारह से बारह लीटर की है, छोटी वाली बाल्टी फिक्स छः लीटर की है। गाय ऐसी है कि जो लोग भाई गिर का सपना देख रहे थे ना कि मुझे गिर रखनी है और टॉप रखनी है, तो ये सपना पूरा करने वाली गाय है, ठीक है।
बच्चे भी बहुत यूनिक देने वाले।
और बच्चे बहुत यूनिक देगी और एक से बढ़कर एक बच्चे देगी, और गाय की कीमत तो इसकी बच्ची में ही निकल जाएगी, एक ही बच्ची में निकल जाएगी। फर्स्ट डिलीवरी की थी जब भी कबरी बछड़ी दी थी, अभी डिलीवरी की तो भी कबरी बछड़ी दी है। और दूध की क्षमता आप चाहो जितनी बढ़ा सकते हो बढ़ जाएगी, गुंजाइश है, उम्मीद है। शानदार देसी गोवंश है, इंडियन ब्रीड, हमारे भारतीय होने का गर्व ही है, ठीक है। टॉप की इंडियन ब्रीड की गौ माता है, हम्प बहुत तगड़ा है और दूध के गाढ़ेपन की उस मालिक की बात माने तो साढ़े छः मतलब हरियाणा की पैंसठ फैट आएगी, ये उसकी मालिक की बात थी। यदि मैं तो इसके ऊपर कंफर्म जब ही होऊंगा जब ये चार पाँच दिन की ब्याई भी हो जाएगी और मैं दूध का फैट निकालूंगा। बाकी वो मेरे को साथ ही ठोक ठोक के बोल रहा था कि पैंसठ फैट की गाय है, साढ़े छः फैट की गाय है। गल कंबल बहुत हेवी है, वीडियो के माध्यम से देख सकते हो। एक हाथ से भी छोटा सींग है और ओल्ड ब्लड लाइन की गाय है, तो दूध में तो अच्छी बन जाएगी जितना बनाओगे। हेल्थ और खूबसूरती, प्योरिटी, इसकी गारंटी मैं लेता हूँ। सिर्फ कमी जो चीज़ की है वो ये है कि थनों में गैप नहीं है, जो मैं आपको क्लियर कहता हूँ।
नहीं सही है।
इतना ज़्यादा गैप नहीं है जो ब्राज़ील की गायों के होता है ना, उतना गैप नहीं है। एक नॉर्मल गाय से जितना तो बहुत है, जो लोग बाग मार्केट में गायें बेचते हैं मेरे हिसाब से कम है।
बच्चे का दूध छोड़ दिया थन दिखा दिया।
बच्चे के लिए जो थन छोड़ा है आधा थन, वो मैं आपको दिखा दूंगा। और ये दूध बारह लीटर की बाल्टी में है और मैं तो सिर्फ पंद्रह लीटर पर डे की मिल्क कैपेसिटी बता रहा हूँ, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना दूध होगा ये। ये देखो बारह लीटर की बाल्टी को ऊपर तक लेके आ चुकी है, तो ये कितना दूध है आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। और बछड़ी के लिए जो थन में दूध छोड़ा है वो अभी गाय घूमेगी, मैं दिखा दूंगा। ये बड़ी बाल्टी है, वो छोटी बाल्टी है, देख सकते हैं आप, ठीक है। अब मैंने जो थनों में दूध छोड़ा है वो मैं आपको फोकस करके दिखा देता हूँ। ये दूध छोड़ा है थन में, ठीक है।
और बिल्कुल इजी मिल्किंग, शांत स्वभाव।
ये छोटी वाली बाल्टी भर के दिखाता हूँ।
और ये छोटी वाली बाल्टी जो अपनी थी, ये छोटी वाली बाल्टी, ये देख सकते हैं आप। ये छः लीटर की तो यही बाल्टी है, देखो। ये देखो, छः लीटर की तो ये है। अब ये बच्चा जो है, देखो आप,
नाप के देखूँगा
नाप के दिखा दे, दिखा दे, नाप के दिखा दे। ला प्लास्टिक की बाल्टी, ला घोड़ों वाली।
चलो।
वीडियो चालू है। मैं बोलता इसलिए रहूँगा कि आप लोगों को ये नहीं लगे कि मैंने वीडियो रोक दिया था या कुछ कर दिया था। गौमाता आपको पसंद आए तो आप स्क्रीनशॉट भेज सकते हैं, मेरे व्हाट्सअप नंबर टाइटल के ऊपर दिए हुए हैं। और ये गौमाता भी बिक जाएगी तो एनी टाइम अपने पास गौमाता रहती है तो मैं उनका वीडियो भेज दूंगा। मैं राजस्थान से अजमेर ज़िला Kishangarhgircowfarm से हूँ और मेरी डेयरी का एड्रेस है bajeda bal का मंदिर, अराई रोड पे जोगियों का नाडा, जो नेशनल हाईवे है, उदयपुर, Kishangarhgircowfarm, जयपुर, नसीराबाद, ब्यावर, इस हाईवे से केवल एक किलोमीटर की दूरी है और बस स्टैंड से चार किलोमीटर की दूरी है, Kishangarhgircowfarm बस स्टैंड से, और हाईवे से सिर्फ एक किलोमीटर की दूरी है। ठीक है, ये आधा लीटर का नाप है।
आधा लीटर का नाप है।
ये एक, ये दो, ये तीन, ये चार,
पूरा नाप भर के रहे उंगली वगैरह कुछ भी नहीं डिबो रखी।
हाँ हाँ, ये, ये पाँच, उंगली वगैरह नहीं डिबो रखी है, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, ये पंद्रह।
और दूध बच्चे को छोड़ा है, पिलाया भी है, दो एक लीटर दूध डोल चुके हैं।
और ब-, बच्ची को दूध भी पिलाया है, बच्ची के लिए दूध एक लीटर छोड़ा भी है और एक, एक लीटर से थोड़ा कम दूध ढोल भी दिया था। तो मैंने आपको जो पंद्रह लीटर पर डे की मिल्क कैपेसिटी बताई है ना, वो बिल्कुल फिट कैपेसिटी है, उससे कम गाय नहीं देगी। ये मेरी आपके घर तक की गारंटी है। गौ माता पसंद आए तो स्क्रीनशॉट भेज देना, प्राइस और डिटेल आपको व्हाट्सएप पे डाल दी जाएगी। और चौदह रुपये किलोमीटर का आने का, चौदह रुपये पर किलोमीटर जाने का और आने जाने का टोल टैक्स लगता है। ऑल ओवर इंडिया का ट्रांसपोर्ट अवेलेबल है। और हम्प की क्वालिटी इस गाय की बहुत ही खूबसूरत है, बहुत ही अच्छी हम्प है, जो कि आपको इंडियन ब्रीड में बहुत ही कम देखने को मिलेगा और गिर ब्रीड में तो बहुत ही कम।
बहुत सुशील बहुत है।
और बच्ची बहुत सुशील है, सीधी है, सेकंड लैक्टेशन है और प्योरिटी बेमिसाल है और क्वालिटी बहुत अच्छी है।